पपीता बहुत ही महत्पूर फसल है खास करके किसानों के लिए उत्तर भारत, मद्ध भारत, पूर्वी भारत और दच्छिट भारत में सितंबर और अक्टूबर के महिने में हम सामान रूप से रोपाई करते हैं इसके बाद दुबारा हम फरवली और मार्ज के मौसम में रूपाई करते हैं इसलिए आगे की पौत तयार करना और इस समय की रूपाई दोनों जानना अतिया वस्यक है ऐसे में किसमों का चुनाव बहुत ही महत्पूर हो जाता है किसमें दो तरह की होती हैं जिसमें नर्मादा अलग अलग होते हैं उन्हें हम दुलिंगी किसमें कहते हैं जैसे पूसा नन्हा, पूसा ड्वार्फ और पनपपिता एक और कुछ किसमें ऐसी होती हैं जिसमें मादा और उभईलिंगी पौते होते हैं उनमें हैं जो प्रजातियां उनमें अर्का सूर्या, अर्का प्रभाद, रेड लेडी, सिंटा ये ऐसी प्रजातियां हैं जिसमें सभी पौधों में फालाता है अगर आप पूसा नन्हा या पूसा ड्वार्फ जैसी किसमों का चुनाव कर रहे हैं तो आपको पौध से पौध की दूरी एक दसमलो पांच मीटर या पांच फिक कह सकते हैं और वही आपकी कतार से कतार की दूरी होगी इसी करम में अगर आप उभाईलिंगी किसमों का चुनाव कर रहे हैं जिसमें अरका प्रभात या रेड लेडी या सिंटा जैसे किसमें हैं तो आप पौध से पौध की दूरी को एक दसमलो आट मीटर रखिए और कतार से कतार की दूरी को एक दसमलो आठ मीटर या अगर आपको कोई और सस्किरियाएं भीच में करनी है तो आप दसमलो एक मीटर भी रख सकते हैं इस तरह से करेंगे तो आपको एक हेक्टेयर में करीब तीन हजार के आसपास पौधे प्राप्त होंगे अब यहाँ पर रोपाई का समय मैंन इस संस्थान से पूसा में पूसा के दो रिसर्च सेंटर जो हैं वो पूसा समस्ती पूर बिहार वहां पर आपको पूसा ड्वार्फ का बीज मिल जाता है और पौध भी मिल जाती है लेकिन जहां तक हमारे इंदवर सेंटर की बात है जहां पर पूसा नंहा का बीज मल्टि होती है उसके उन्सार ही आप पौध को तयार करें और एक ग्राम से आपको करीब 30 पौध मिलती है आने वाला मौसम सबसे प्रतिकूल मौसम होती है अक्सर पाले के चलते उत्तर भारत और मद्य भारत में बड़े छेतरों में पपीते का नुक्सान होता है यहां पर हम किसानों को सलाह यह है कि जो भी अगर आपकी फल लगे हुए हैं और वह परिपक हो रहे हैं 125 130 135 दिन के हो रहे हैं तो हर हालत में उनकी नौंबर के आखरी सब्ता तक तुड़ाई कर ले और उनको बाजार में बेशते हैं वह कमरे के तापक्रम पर पकने की अवस्था में आ जाते है 15 दिसंबर से लेके 15 जनवरी का जो मौसम होता है उस समय काफी पाले पढ़ते हैं और पाले के वह अनकूल मौसम होता है उस मौसम में हम मौसम की भविस्वारी का ध्यान रखें और प्रतिसप्ता हलकी सिचाई करते रहें और साथी साथ पोटेसियम नाइट्रेट 2 गराम प प्रतिजर के हिसाब से छिड़काओ करें तो ठंड में कुछ हद तक पौधों को इस से राहत मिलेगी